नमस्कार, मैं रविशंकर। न्यूज़ क्लिक के इस वीडियो में आपका स्वागत है। वैसे तो दुनिया भर में क्रिकेट के फैंस की कमी नहीं है, जो छोटे-छोटे लीग मैच भी बड़े चाव से देखते हैं। मगर बात जब क्रिकेट के महाकुंभ विश्व कप की हो, उस पर भी महाकुंभ का आयोजन भारत में हो तो क्या ही कहने। इन दिनों दुनिया भर की 10 टीमें विश्व कप उठाने के लिए एक दूसरे के खिलाफ अपना बेस्ट देने की कोशिश में लगी हैं। एक एक मैच बेहद रोमांचक हो रहा है। मगर आज हम आपसे विश्व कप 2023 के कुछ फैक्ट्स की बात करेंगे, जैसे इस साल नियमों में क्या बदलाव हुए हैं, दो बार की वर्ल्ड चैंपियन वेस्टइंडीज टूर्नामेंट से बाहर क्यों है, इस टूर्नामेंट में कैसे भारत की जीत के लिए समीकरण तैयार हो रहे हैं, भारत की मेजबानी में कब कब वर्ल्ड कप हुए हैं।
ग्यारह महीने से जारी किसान आंदोलन की आखिरकार जीत हुई है।
एलपीजी सिलेंडर पचास रुपए और महँगा हो गया है।
बिहार की राजनीति में बड़ा फेरबदल देखने को मिल रहा है।
मैरिटल रेप पे कोर्ट का ये बयान।
शुरुआत करते हैं नियमों से। इसके लिए चलते हैं 14 जुलाई 2019 के दिन। विश्व कप का फाइनल मुकाबला, इंग्लैंड को आखिरी ओवर में जीत के लिए 15 रन चाहिए थे। स्ट्राइक पर थे स्टोक्स और गेंद थी न्यूजीलैंड के ट्रेंट बोल्ट के हाथ में। पहली दो गेंदों पर स्टोक्स ने एक भी रन नहीं बनाया, मगर आखिरी की चार गेंदों पर उन्होंने 15 रन बना लिए, यानी वर्ल्ड कप का फाइनल टाई हो गया और मुकाबला सुपर ओवर तक गया। सुपर ओवर में भी ऐसा ड्रामा हुआ जिसके बारे में फैंस ने कभी सोचा भी नहीं होगा, यानी सुपर ओवर भी टाई हो गया। अब आईसीसी के नियम के मुताबिक बाउंड्रीज गिनी गई, जिसमें न्यूजीलैंड ने दो छक्के 14 चौके जमाए थे और इंग्लैंड ने दो छक्के और 22 चौके जड़े थे। इस तरह इंग्लैंड को विश्व चैंपियन घोषित कर दिया गया। हालाँकि बाद में आईसीसी की बहुत आलोचना हुई। यही कारण है कि इस साल बाउंड्री काउंट नियम को हटा दिया गया है, मतलब जब तक नतीजे नहीं आएँगे तब तक सुपर ओवर कराए जाते रहेंगे। इसके अलावा आईसीसी के कई वेन्यू के पिच क्यूरेटरों के लिए एक प्रोटोकॉल तैयार किया गया है, जिसमें बाउंड्री का साइज कम से कम 70 मीटर तय करने के निर्देश दिए गए हैं। एक और नियम में आईसीसी ने सॉफ्ट सिग्नल नियम को खत्म कर दिया है। सॉफ्ट सिग्नल नियम में यदि बॉलिंग एंड पर खड़ा अंपायर किसी विकेट के लिए थर्ड अंपायर की मदद लेना चाहता है तो उसे पहले दूसरे अंपायर से बातचीत करने के बाद अपना फैसला थर्ड अंपायर को देना पड़ता है। ऐसे में यदि थर्ड अंपायर भी उस विकेट को अच्छी तरह से परखने में नाकामयाब होता है तो ग्राउंड में बताए गए अंपायर का फैसला ही माना जाएगा। ये काफी विवाद भरा साबित हुआ, जिसके चलते जून में इस नियम को खत्म कर दिया गया। अब फंसे हुए विकेट का फाइनल फैसला थर्ड अंपायर फुटेज के आधार पर ही करेगा। इसके बाद बात दो बार की विश्व चैंपियन वेस्टइंडीज की कि वो टूर्नामेंट से बाहर क्यों है। जिस वेस्टइंडीज ने तकरीबन तीन दशक तक वर्ल्ड क्रिकेट पर राज किया, जिस वेस्टइंडीज ने क्रिकेट के पहले दो वर्ल्ड कप जीते, पहले 1975 में और फिर उन्नीस में। वर्ल्ड कप उन्नीस सौ तिरासी में भी वो फाइनल तक पहुँचा। तो इस बार क्या हो गया? दरअसल उसे पहले मेजबान जिम्बाब्वे और फिर नीदरलैंड ने हराया। इन हार के बावजूद वेस्टइंडीज ने ICC one day world cup qualifier के सुपर सिक्स में तो जगह बना ली, लेकिन यहाँ भी उसका लचर प्रदर्शन जारी रहा। इस बार नौसिखिया टीमों में शुमार स्कॉटलैंड ने वेस्टइंडीज को हरा दिया। वेस्टइंडीज की यही हार वर्ल्ड कप 2023 के उसके सपने के लिए आखिरी कील साबित हुई। स्कॉटलैंड से हार ने वेस्टइंडीज का वर्ल्ड कप 2023 में खेलने का सपना तोड़ दिया। अब जानेंगे कि भारत की जीत के लिए समीकरण कैसे तैयार हो रहे हैं। जैसा कि आपको पता है कि भारत ने पहली बार उन्नीस सौ तिरासी में वर्ल्ड कप जीता था, तब भारत ने वेस्टइंडीज को शिकस्त दी थी। उस वर्ल्ड कप में भी भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हराया था। भारत ने मैच में पहले बैटिंग करते हुए दो सौ सैंतालीस रन बनाए थे और जवाब में ऑस्ट्रेलिया को 38.2 ओवर में एक सौ उनतीस रनों पर ढेर कर दिया था और 118 रन से मैच जीता था और इसके बाद भारत विश्व विजेता बना था। दूसरी बार यह संयोग बना 2011 में, तब भारत और ऑस्ट्रेलिया की टक्कर वर्ल्ड कप के क्वार्टर फाइनल में हुई थी। दोनों ही टीमों के लिए विश्व कप में आगे जाने के लिए इस मैच को जीतना जरूरी था, लेकिन बाजी टीम इंडिया ने मारी। भारत ने दो सौ इकसठ रन के टारगेट को 5 विकेट खोकर हासिल कर लिया। उस मैच में युवराज सिंह ने नाबाद सत्तावन रन ठोके थे। फिर भारत ने श्रीलंका को फाइनल हराकर वर्ल्ड कप जीत लिया। अब साल 2023 की बारी है और एक बार फिर भारत ने ऑस्ट्रेलिया को पटखनी दे दी है, यानी एक बार फिर उन्नीस सौ तिरासी और 2011 जैसा संयोग बन रहा है। आखिर में बात भारत में मेजबानी की। आपको बता दें कि यह पहला मौका है जब भारत विश्व कप की मेजबानी अकेले कर रहा है। साल उन्नीस सौ सत्तासी में पहली बार भारत में वर्ल्ड कप के मुकाबले खेले गए थे। यह क्रिकेट जगत का चौथा ही वर्ल्ड कप था, तब भारत और पाकिस्तान ने मिलकर होस्ट किया था। छठे क्रिकेट वर्ल्ड कप के मुकाबले भी भारत में ही खेले गए थे। उन्नीस सौ छियानबे में हुए वर्ल्ड कप में भारत और पाकिस्तान के साथ श्रीलंका को भी मेजबानी मिली थी। तब श्रीलंका ने वर्ल्ड कप टाइटल जीता था। क्रिकेट की दुनिया का दसवां वर्ल्ड कप एक बार फिर भारत लौटा। साल 2011 में भारत, बांग्लादेश और श्रीलंका ने फिर से वर्ल्ड कप की मेजबानी की। अब 2023 में तो भारत अकेले ही पूरे वर्ल्ड कप को होस्ट कर रहा है। न्यूज़ क्लिक की क्रिकेट वर्ल्ड कप सीरीज के इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में हम भारत पाकिस्तान के वर्ल्ड कप मुकाबलों और कुछ रोचक तथ्यों की बात करेंगे। तब तक के लिए शुक्रिया।